तो अभी हम लोग बात करने वाले Wheel Defects के बारे में। तो इससे पहले हमने बात किया था Wheel Defects के बारे में, व्हील में अलग-अलग तरीके के डिफेक्ट मिलते हैं तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जैसे कि अगर हम लोग देखें रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग हो गया, फिर उसके बाद शाफ्ट फ्लेंज हो गया, थिन फ्लेंज हो गया, राइट। तो फिर उसके बाद फ्लैटन व्हील हो गया। तो ये सब सारे के सारे डिफेक्ट होते हैं जो कि व्हील में होते हैं। तो सबसे पहले हमें व्हील के पार्ट्स के बारे में पता होना चाहिए कि ट्रेन का जो व्हील होता है इसके बारे में ऑलरेडी हमने बात किया है। तो ट्रेन का जो व्हील होता है वो हमें कुछ इस तरीके से मिलता है। व्हील में, ट्रेन के व्हील में हमें कुछ इस तरीके से एक्सल मिलता है। अब ये जो एक्सल होता है किसके ऊपर लाया कर रहा होता है, रेल के ऊपर लाया कर रहा होता है। यहाँ पर ये रेल के ऊपर एक्सल लाया कर रहा होता है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो ये वाला पार्ट जो होता है व्हील का, इसे बोला जाता है थ्रेड। ये वाला जो पार्ट होता है इसे बोला जाता है थ्रेड। और फिर उसके बाद ये वाला जो पार्ट होता है, जो थोड़ा जो उठा हुआ जो पार्ट होता है उसे बोला जाता है फ्लेंज। तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इसे फ्लेंज बोला जाता है। जैसे कि अगर हम लोग देखें ट्रेन का जो व्हील होता है ये हमें कुछ इस तरीके से मिलता है। तो ट्रेन के व्हील में जो ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं फ्लेंज। ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं फ्लेंज। ये वाला जो स्ट्रेट वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्रेड। ये पूरी तरीके से स्ट्रेट, स्ट्रेट नहीं होता, ये थोड़ा नीचे की तरफ मतलब बैंड हुआ होता है, राइट। तो ट्रेन का जो व्हील का जो शेप होता है कॉनिकल शेप जैसा होता है। तो ये जो पार्ट होता है जैसे हमने बात किया ये होता है थ्रेड, और ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं फ्लेंज, राइट। तो यहाँ पर हम लोग बात करने वाले अलग-अलग Wheel Defects के बारे में। तो अलग-अलग Wheel Defects में हमें क्या-क्या मिलेगा, तो different type of Wheel Defect. सबसे पहले अगर हम लोग देखें ट्रेन में, अगर हम लोग देखें जो Wheel Defect है इसके वजह से होता है क्या, ट्रेन में अगर व्हील में अगर डिफेक्ट होगा तो उसके वजह से होगा क्या। तो यहाँ पर डिफेक्टिव व्हील और can say defect in wheel causes damage to both wheel and track and may lead to derailment. अगर व्हील अगर डिफेक्ट होता है तो डिफेक्टिव अगर व्हील होता है तो ये डिफेक्टिव व्हील की वजह से होगा क्या, ट्रेन जो ट्रेन का जो व्हील होगा रेल के सरफेस पर तो डैमेज करेगा ही करेगा, जो रेल सरफेस होगी जो ट्रैक होगी वो तो उस पर मतलब कुछ ना कुछ डैमेज तो होगा ही होगा। साथ ही साथ ये जो डिफेक्टिव व्हील है ये ट्रेन के डिरेलमेंट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो डिफेक्टिव व्हील जो है वो रेल को तो अफेक्ट करेगा ही, जो रेल जो होती है उसको तो अफेक्ट करेगा। रेल क्या होती है, यहाँ पर ही हमने कंसिडर किया ये है ट्रैक। ट्रैक में अगर हम लोग देखें जो नीचे वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं स्लीपर, ऊपर वाला जो पार्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेल। अभी जो रेल होती है वो ऐसा पार्ट होता है ट्रैक का जो कि ट्रेन के व्हील के कांटेक्ट में होता है। अभी यहाँ पर ये जो रेल और जो, हम्म, स्लीपर होता है ट्रेन का, यहाँ पर ये हमने कंसिडर किया ये है ट्रेन का स्लीपर। तो यहाँ पर ये जो ट्रेन का स्लीपर और ये जो रेल होता है दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं with the help of fasteners, with the help of fastening system, right. अब ये फास्टनिंग सिस्टम में हमें क्या मिलता है, हमें, हमें बेसिकली पेंड्रोल क्लिप मिलती है, फिर उसके बाद इलास्टिक रबर स्टॉप मिलता है, फिर उसके बाद क्लैंप मिलता है। इसके बारे में ऑलरेडी हमने बात किया है, राइट। तो डिफेक्टिव व्हील जैसे हमने बात किया, अगर ट्रेन के व्हील में अगर डिफेक्ट होता है, अगर डिफेक्टिव व्हील होता है तो इसके वजह से जो रेल होगी वो तो हैम्पर हो गई होगी, जो रेल जो होगी वो तो अफेक्ट हो गई होगी। साथ ही साथ ये डिफ-, डिफेक्टिव व्हील ट्रेन को डिरेलमेंट करवा सकता है, राइट। तो यही रीज़न की वजह से जो ट्रेन का जो व्हील होता है उसमें जो डिफेक्ट होता है ये हमें बेसिकली स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ट्रेन का जो व्हील होता है इसको हमें बेसिकली प्रोफाइलिंग करना होती है। जब ट्रेन कंटिन्यूसली मतलब चल रही होती है ट्रैक के ऊपर तो ऐसे केस में होता है क्या, मतलब कंटिन्यूसली चल रही होती है, मतलब मान लेते हैं एक ट्रेन को हमने मैन्युफैक्चर किया और वो जो ट्रेन है कम से कम चार पाँच महीना चली, तो चार पाँच महीना कंटिन्यूसली चलने के बाद होता है क्या, वो जो ट्रेन जो होती है, ट्रेन की जो व्हील होते हैं उस पर हमें क्या करना होता है, प्रोफाइलिंग करना होता है। प्रोफाइलिंग इसलिए करना होता है ताकि जो व्हील है वो प्रॉपर शेप में बने रहे, राइट। इसके बारे में आगे हम लोग बात करेंगे। व्हील प्रोफाइलिंग एक अलग सा कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो जैसे हमने बात किया अलग अलग टाइप के Wheel Defects क्या क्या होते हैं, रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग होता है, फिर उसके बाद थर्मल क्रैक होता है, स्पेलिंग और शील्ड थ्रेड होता है, राइट। स्पेलिंग और शेल थ्रेड होता है, जैसे हमने बात किया। थ्रेड क्या होता है, ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं थ्रेड। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें स्किल्ड व्हील होता है, फिर उसके बाद थिन फ्लेंजेस होते हैं, थिन फ्लेंज। जो थिन फ्लेंज में अगर हम लोग देखें जो फ्लेंज होता है वो क्या हो जाता है, बहुत पतला हो जाता है, पतला हो जाता है कब कितना कितना पतले तक के मतलब ये कितना मतलब थिन फ्लेंज मतलब बहुत पतला हो जाता है और कितना मतलब एक्सेप्टेबल है अप टू नाइनटीन एम एम। Nineteen M M तक के अगर हम लोग देखें थिन फ्लेंज एक्सेप्टेबल है, पतला फ्लेंज एक्सेप्टेबल है, नाइनटीन एम एम के नीचे गया तो ऐसे केस में वो जो व्हील होगा डिफेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें फ्रैक्चर्ड व्हील, फ्रैक्चर्ड व्हील कौन से व्हील होते हैं, ब्रोकन व्हील होते हैं। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें अराइजेस, अराइजेस का मतलब क्या होता है, हो जाता है शार्प फ्लेंज। अराइजेस मतलब क्या हो जाता है, शार्प फ्लेंज। शार्प फ्लेंज हो जाता है, इसका मतलब जो फ्लेंज का जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है वो एकदम मतलब शार्प हो जाता है। यहाँ पर ये थिन फ्लेंज और ये शार्प फ्लेंज दोनों में डिफरेंस होता है। थिन फ्लेंज में होता है क्या, पूरा जो फ्लेंज होता है वो पतला हो जाता है, बट ये जो अराइजेज है इसमें होता है कि जो फ्लेंज का जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है वो एकदम बहुत पतला हो जाता है, तो उसी को ही हम लोग बोलते हैं शार्प फ्लेंज। मतलब जैसे कि अगर हम लोग देखें यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके से ऐसा कर्व जैसा दिखाई दे रहा है, ये फ्लेंज में हमें कुछ इस तरीके से कर्व जैसा दिखाई दे रहा है, बट थिन शार्प फ्लेंज में होगा क्या, ये जो कर्व होगा ये बहुत कम हो जाएगा। कर्व कम हो जाएगा मतलब ऊपर की तरफ एक नोक जैसी बन जाएँगी, पिक जैसा बन जाएगा, जिसे बेसिकली बोला जाता है अराइजेस, जिसका एक और एक नाम होता है शार्प फ्लेंज, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें थर्मल क्रैक के बारे में बात करते हैं, introduction to thermal crack. Thermal crack cause due to alternate heating and cooling of wheel and it originate from metallurgical changes in wheel material. तो यहाँ से हमने क्या समझा, जो थर्मल क्रैक है ये किसके वजह से होता है, alternate cooling and heating of wheel के वजह से होता है, right. Alternate cooling and heating of wheel, जिसके वजह से होता है कि जो व्हील है इसका जो, जो व्हील है, व्हील के जो व्हील का जो मटेरियल होता है उसमें मेटलर्जिकल चेंजेस आने लगता है। मतलब इससे हम लोग क्या समझते हैं, मान लेते हैं ट्रेन चल रही है, तो जब ट्रेन चलेंगी तो ऐसे केस में होगा कि जो ट्रेन होगी वो स्पीड पकड़ेगी। पहला जब एक्सेलरेशन होगा तो ट्रेन स्पीड पकड़ेगी, राइट। ट्रेन जब स्पीड पकड़ेंगी तो ऐसे केस में अगर हम लोग देखें व्हील और रेल के बीच में फ्रिक्शन की वजह से हीट जनरेट होगी, राइट। फिर उसके बाद जब ट्रेन ब्रेकिंग करेंगी तो ऐसे केस में होगा क्या, ट्रेन की जो स्पीड होगी वो डिक्रीज़ होगी। तो जब ट्रेन की स्पीड डिक्रीज़ होगी तो ऐसे केस में जो व्हील और जो रेल है दोनों के बीच का जो फ्रिक्शन होगा और दोनों के बीच के फ्रिक्शन की वजह से जो हीट होगी वो कम होने लगी। मतलब सिंपल वर्ड में जब ट्रेन स्पीड पकड़ेंगी कंटिन्यूसली जब व्हील चलेगा तो ऐसे केस में हीट जनरेट होगी। जब ट्रेन ब्रेक मारती है तो ऐसे केस में जो व्हील होता है उसका जो रोटेशन होता है रिड्यूस होने लगता है, तभी होता है कि जो व्हील होता है कूल डाउन होने लगता है। फिर जब ट्रेन फास्ट चलेंगी तो जो व्हील होगा वो गर्म होगा, फिर स्लो होगी तो ब्रेक लगेगी तो जो व्हील होगा वो क्या होगा, कूल होगा, राइट, कूलिंग होने लगेगी व्हील में। तो यहाँ पर ये अल्टरनेट हीटिंग एंड कूलिंग की वजह से होता क्या है, जो व्हील का जो मटेरियल होता है उसमें मेटलर्जिकल चेंजेस आने लगते हैं और ये जो मेटलर्जिकल चेंजेस आते हैं इसके वजह से क्रैक बनता है और वो जो क्रैक होता है उसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मल क्रैक बोलते हैं। अब ये जो थर्मल क्रैक होता है कैसा होता है, ये basically fine shallow superficial lines होती है। थर्मल क्रैक, थर्मल क्रैक में होता क्या है, एक शालो सुपरफिशियल लाइंस बनती है। शालो का मतलब क्या होता है, शैलो सुपरफिशियल लाइंस बनती है। शैलो मतलब हल्की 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 सुपरफिशियल लाइंस बनती है, राइट। और ये कैसी होती है, ट्रांसवर्स होती है नेचर में ड्यू टू स्टिकी ब्रेक। ये कैसी होती है, ट्रांसवर्स होती है नेचर में। जैसे कि अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये आ, हमने कुछ इस तरीके से व्हील कंसीडर किया और ये व्हील में अगर हम लोग देखें कुछ इस तरीके से हमें सुपरफिशियल लाइन दिखाई दे रही है, राइट, शैलो हल्की हल्की सुपरफिशियल लाइन दिखाई दे रही है, राइट। तो हल्की हल्की सुपरफिशियल लाइन दिखाई दे रही है और इसी को ही हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसी को ही हम लोग बोल रहे हैं थर्मल क्रैक। और ये कैसी है, ये जो सुपरफिशियल लाइन हमें जो मिल रही है ये कैसी है नेचर में, ये बेसिकली ट्रांसवर्स है नेचर में। कैसी है, ट्रांसवर्स है नेचर में, ट्रांसवर्स इन नेचर। तो जैसे हमने बात किया जो थर्मल क्रैक है क्यों जनरेट होता है, ट्रेन का जो व्हील है इसमें ऑल्टरनेट कूलिंग और हीटिंग की वजह से होता है कि जो व्हील है उसके मेटालर्जिकल मटेरियल में चेंजेस आता है और ये मेटालिक मेटालर्जिकल मटेरियल में चेंजेस आने की वजह से होता क्या है, कुछ इस तरीके से मतलब शैलो सुपरफिशियल लाइंस बनती है जो कि ट्रांसवर्स होती है नेचर में और इसी को ही हम लोग बोलते हैं थर्मल क्रैक। अभी यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो थर्मल क्रैक है, राइट, यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो थर्मल क्रैक है इसके अलग अलग टाइप होते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर जैसे हमने बात किया जो ये जो हमने बात किया जो हमें जो शैलो सुपर सुपरफिशियल लाइंस जो मिल रही है ये कैसी है, बेसिकली ट्रांसवर्स है नेचर में। ट्रांसवर्स है नेचर में इसका मतलब यहाँ पर ये जो लाइन हमें जो दिखाई दे रही है इसका जो ओरिएंटेशन है ये क्या है, ये बेसिकली परपेंडिकुलर है। कैसा है ये, बेसिकली परपेंडिकुलर है। फ्लैंच के साथ कैसा है, फ्लैंच के साथ कुछ इस तरीके से परपेंडिकुलर है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ट्रेन जिस डायरेक्शन में जाएंगी उस डायरेक्शन के रेस्पेक्ट में अगर हम लोग देखें ये बेसिकली परपेंडिकुलर है। तो ये रीज़न की वजह से हम लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर ये जो क्रैक जो बन रहा है ये कैसा है, ये जो सुपरफिशियल लाइंस हमें जो मिल रही है कैसी होती है, बेसिकली ट्रांसवर्स होती है नेचर में। अभी यहाँ पर ये जो थर्मल क्रैक होता है इसका अलग अलग क्लासेस होता है। Thermal crack has different classes. जैसे कि अगर हम लोग देखें क्लास वन हो गया, क्लास टू हो गया, क्लास थ्री हो गया, क्लास फोर हो गया, क्लास फाइव हो गया। क्लास वन में अगर हम लोग देखें जो क्रैक है ये कितने एम एम तक के होता है, टेन एम एम तक के होता है, राइट। अगर ये थर्मल क्रैक हम लोग बोल सकते हैं थर्मल क्रैक अगर थर्मल क्रैक की वजह से जो शैलो सुपरफिशियल लाइंस जो बनती है, अगर उसका मैग्नीट्यूड अगर टेन एम एम है तो ऐसे केस में जो थर्मल क्रैक है वो बेसिकली क्लास वन का है। सिमिलरली थर्मल क्रैक की वजह से जो शैलो सुपरफिशियल लाइन बन रही है, उसका मैग्नीट्यूड अगर टेन एम एम से थर्टी एम एम है तो ऐसे केस में ये जो थर्मल क्रैक है, कौन सा थर्मल क्रैक है? क्लास टू थर्मल क्रैक है। सिमिलरली जो शैलो शैलो सुपरफिशियल लाइंस जो बन रही है व्हील के थ्रेड के ऊपर थर्मल क्रैक में अगर उसका मैग्नीट्यूड थर्टी एम एम से फोर्टी एम एम के बीच में तो ऐसे केस में क्लास थ्री थर्मल क्रैक है। सिमिलरली अगर फोर्टी एम एम से ज़्यादा है तो ऐसे केस में जो थर्मल क्रैक है वो कौन सा है? जो थर्मल क्रैक है ये क्लास फोर थर्मल क्रैक है। तो यहाँ जो थर्मल क्रैक होते हैं इसके कितने टाइप होते हैं? चार टाइप होते हैं। क्लास वन थर्मल क्रैक होता है, class two thermal crack, class three thermal crack, class four thermal crack. तो जो क्लास वन थर्मल क्रैक है ये अप टू टेन एम एम तक के होता है। टू जो होता है वो टेन एम एम से थर्टी एम एम, थ्री जो होता है थर्टी एम एम से फोर्टी एम एम होता है। क्लास फोर जो थर्मल क्रैक होता है इसमें जो सुपरफिशियल लाइन का जो मैग्नीट्यूड होता है फोर्टी एम एम से ज़्यादा होता है। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर हम लोग देखें R C F, R C F का फुल फॉर्म क्या होता है? आर सी एफ का फुल फॉर्म होता है rolling contact fatigue. R C F का फुल फॉर्म क्या होता है? Rolling contact fatigue, R C F. अभी यहाँ पर ये जो आर सी एफ है किसके वजह से प्रोड्यूस होता है? Cause due to continuous, continuous stress over wheel during rolling motion. यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग है, जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग है किसके वजह से जनरेट होता है? ट्रेन का जो व्हील है, ट्रेन का जो ट्रेन का जो व्हील है उस पर कंटिन्यूसली स्ट्रेस जनरेट होने की वजह से जब ट्रेन हमारी ऑपरेट होती है तो ऐसे केस में होता है कि जो ट्रेन का जो व्हील होता है कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा होता है, और ये कंटिन्यूस रोटेशन की वजह से होता है कि ट्रेन का जो व्हील होता है उसके ऊपर स्ट्रेस जनरेट होता है, और ये ये जो स्ट्रेस होता है कंटिन्यूसली जनरेट होता हो रहा होता है, और ये कंटिन्यूस स्ट्रेस जनरेट होने की वजह से होता है कि एक डिफेक्ट जनरेट होता है ट्रेन के व्हील में, जिसे बोला जाता है रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग। अभी यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग और जो थर्मल क्रैक है दोनों में डिफरेंस क्या है। जो थर्मल क्रैक होता है ट्रांसवर्स होता है नेचर में, ट्रांसवर्स होता है नेचर में मतलब जो थर्मल क्रैक है उसका जो डायरेक्शन होता है, थर्मल क्रैक की वजह से जो शैलो सुपरफिशियल लाइन होती है उसका जो डायरेक्शन होता है ट्रेन के रनिंग डायरेक्शन के रेस्पेक्ट में परपेंडिकुलर होता है। बट ये रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग में अगर हम लोग देखें जो क्रैक जो जनरेट होता है ये बेसिकली कैसा होता है, पैरेलल होता है ट्रेन के रनिंग डायरेक्शन के, राइट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें orientation is not perpendicular to running direction of train. तो जैसे हमने बात किया जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग है किसके वजह से जनरेट होता है, जो थर्मल क्रैक है ये जो थर्मल क्रैक है उसका जो रीज़न होता है वो क्या होता है, ट्रेन में और ट्रेन जो है ट्रेन के व्हील में ऑल्टरनेट हीटिंग और कूलिंग होने की वजह से होता है क्या है, ट्रेन के व्हील का जो मेटलर्जिकल मटेरियल होता है उसमें चेंजेस आने लगता है, जिसकी वजह से शैलो सुपरफिशियल लाइंस बनती है, और ये जो शैलो सुपरफिशियल लाइंस है इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मल क्रैक। और ये जो शैलो सुपरफिशियल लाइंस है ये कैसी होती है, ये बेसिकली परपे ये परपेंडिकुलर होती है ट्रेन के रनिंग डायरेक्शन के रेस्पेक्ट में, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो शैलो सुपरफिशियल लाइंस होती है ये परपेंडिकुलर होती है ट्रेन के फ्लेंज के रेस्पेक्ट में।
अभी हमने बात करना है रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक के बारे में। अब ये जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है ये बेसिकली ट्रेन में कंटिन्यूस, जब ट्रेन कंटिन्यूसली चलती है तो ऐसे केस में कंटिन्यूस रोटेशन की वजह से कंटिन्यूसली स्ट्रेस जनरेट हो रहा होता है ट्रेन के व्हील के ऊपर, और ये स्ट्रेस के वजह से एक बेसिकली Wheel Defect जनरेट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक। अभी जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है ये कैसा होता है, इस, ये इसका जो डायरेक्शन होता है कैसा होता है, जो फ्लैंज है उसी के पैरेलल में होता है, राइट। तो orientation is not perpendicular to running direction of train. जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है इसका जो ओरिएंटेशन होता है कैसा होता है, पैरेलल होता है फ्लैंज के साथ। अभी यहाँ पर ये जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है इसके वजह से क्या हो सकता है, स्पेलिंग हो सकती है। The, the rolling contact fatigue, this defect can lead to spalling. जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है इसके वजह से स्पेलिंग हो सकती है। अभी जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है इसके भी अलग अलग टाइप होते हैं, जैसे कि अगर हम लोग देखें क्लास वन हो गया, क्लास टू हो गया, क्लास थ्री हो गया, क्लास फोर हो गया। क्लास वन में अगर हम लोग देखें जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक होगा ये कितने एम एम तक के होगा, टेन एम एम तक के होगा। क्लास टू में अगर हम लोग देखें जो आर सी एफ होगा टेन एम एम से थर्टी एम एम के बीच में होगा। क्लास थ्री में जो आर सी एफ है थर्टी एम एम से फोर्टी एम एम के बीच में होगा। क्लास फोर में अगर हम लोग देखें मैक्स फोर्टी एम एम से ज़्यादा होगा। सेम चीज़ यहाँ पर भी हमने बात किया था थर्टी एम एम से फोर्टी एम एम। तो स्टार्टिंग होता है हमारा टेन एम एम से, तो class one are rolling contact fatigue में class one rolling contact fatigue ये बेसिकली टेन एम एम तक के होता है। क्लास टू जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है ये बेसिकली टेन एम एम से थर्टी एम एम के बीच में होता है। क्लास थ्री जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है थर्टी एम एम से फोर्टी एम एम के बीच में होता है। क्लास फोर जो रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिक है बेसिकली फोर्टी एम एम के ऊपर जाता है। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें, अभी बात करते हैं सब सरफेस फैटिक। अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें सब सरफेस फैटिक का मतलब क्या होता है, फिर उसके बाद स्पेलिंग और शील्डेड, शील्डेड थ्रेड। तभी बात करना है सब, सब सरफेस फैटिक के बारे में। तो सब, सब सरफेस फैटिक, अब ये जो सब सरफेस फैटिक है ये एक तरीके से क्या है, ये एक तरीके से मेटालर्जिकल डिफेक्ट है। Due to metallurgical defect develop three M M to twenty five M M below the thread surface. अब ये जो सब सरफेस जो फैटिक है ये बेसिकली कहाँ पर जनरेट होता है, थ्रेड सरफेस के नीचे की तरफ जनरेट होता है। कहाँ पर जनरेट होता है, थ्रेड सरफेस के नीचे की तरफ जनरेट होता है। और ये बेसिकली थ्री एम एम से ट्वेंटी फाइव एम एम के बीच में लाई कर सकता है। मतलब ये मिनिमम थ्री एम एम इसकी साइज़ हो सकती है, मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव एम एम इसका मैग्नीट्यूड हो सकता है। अब ये जो सब सरफेस फैटिक है इसको अल्ट्रासोनिक टेस्ट के थ्रू मतलब आइडेंटिफाई किया जाता है। Visually surface fatigue can be seen visually. जो, अ, जो सरफेस फैटिक है इसको बेसिकली विजुअली भी देखा जा, जा सकता है। Crack appear on the thread and flange. Thread और फ्लैंज के बीच में अगर, अ, क्रैक अगर अपियर कर रहा है तो ऐसे केस में वो सब सरफेस फैटिक है। Crack appear on the rim और बैक ऑफ the wheel, तो ये क्या है, ये है सब सरफेस फैटिक। तो ये जो सब सरफेस फैटिक है ये कहाँ पर जनरेट होता है, बेसिकली व्हील के दो पार्ट के बीच में जनरेट होता है। जैसे कि अगर हम लोग देखें थ्रेड और फ्लैंज के बीच में, फिर उसके बाद रिम और बैक ऑफ the wheel उसके बीच में।
तो इसको हम लोग विजुअली भी देख सकते हैं। तो अब तक के हमने क्या क्या डिस्कस किया, जो सब सरफेस फैटिग है ये एक तरीके से क्या है, मेटलर्जिकल डिफेक्ट है, और इसका जो मैग्नीट्यूड होता है थ्री एम एम से ट्वेंटी फाइव एम एम के बीच में वेरी कर रहा होता है, राइट। और इसको हम लोग अल्ट्रासोनिक टेस्ट के थ्रू आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसको विजुअली भी हम लोग देख सकते हैं। विजुअली देखने के लिए इसको हम लोग विजुअली कैसा देख सकते हैं, विजुअली ये बेसिकली थ्रेड और फ्लैंज के बीच में लाई करेगा और जो रिम और जो व्हील का जो बैक है दोनों के बीच में अपीयर कर सकता है। तो थ्रेड और फ्लैंज के बीच में लाई कर सकता है, थ्रेड और फ्लैंज के बीच में, थ्रेड और फ्लैंज के बीच में मतलब यहाँ पर ये फ्लैंज और यहाँ पर ये थ्रेड, तो दोनों के बीच में यहाँ पर कुछ इस तरीके से जनरेट हो सकता है, यहाँ पर कुछ इस तरीके से जनरेट हो सकता है। तो थ्रेड और फ्लैंज के बीच में जनरेट हो सकता है। सिमिलरली यहाँ पर ये जो थ्रेड हमें जो दिखाई दे रहा है, ये जो होता है ये होता है थ्रेड। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें जो रिम वाला जो पार्ट होता है अंदर का होता है, ये वाला जो पार्ट होता है वो होता है रिम वाला पार्ट, राइट। तो जो व्हील का जो ये वाला जो पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं रिम वाला पार्ट। तो जैसे हमने बात किया थ्रेड सरफेस और प्लेन, थ्रेड सरफेस, थ्रेड और फ्लैंज के बीच में अपीयर कर सकता है सब सरफेस फैटिग, और फिर उसके बाद रिम और wheel of back of the wheel दोनों के बीच में अपीयर कर सकता है। अभी बात करते हैं स्पेलिंग के बारे में और शेल्ड थ्रेड के बारे में, right. Metal breakout of thread surface. यहाँ पर अगर हम लोग देखें स्पेलिंग में होता क्या है, स्पेलिंग का एक और एक नाम होता है जिसे बोला जाता है शेल्ड थ्रेड। अभी स्पेलिंग में होता क्या है, जो थ्रेड की जो सरफेस है उससे क्या हो जाता है, डायरेक्टली मेटल ब्रेकआउट हो जाता है, राइट। तो जो मेटल होता है, metal breakout of thread surface, जो मेटल होता है बेसिकली ब्रेकआउट हो जाता है थ्रेड की सरफेस सरफेस से। It is due to thermal defect and over stress skidding of a free of a particular point, right. Over stress skidding at a particular point. Pitting is initial pitting pitting is initial stage of spalling. Pitting is very small uh, small mark on thread, right. तो यहाँ से हमने क्या समझा, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पेलिंग। अब ये जो स्पेलिंग होता है ये एक ऐसा डिफेक्ट होता है ना, सबसे पहले अगर हम लोग देखें स्पेलिंग किसके वजह से जनरेट होता है, सबसे पहला थर्मल के वजह से जनरेट होता है, थर्मल डिफेक्ट के वजह से और ओवर स्ट्रेस स्किडिंग के वजह से। एक पर्टिकुलर पॉइंट पर थर्मल, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर थर्मल स्ट्रेस के वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेलिंग कैसा जनरेट होता है। एक पर्टिकुलर पॉइंट पर थर्मल स्ट्रेस होने के वजह से, ओवर स्ट्रेस स्किडिंग होने के वजह से वो जो पर्टिकुलर पॉइंट का जो थ्रेड होता है वो क्या हो जाता है, वो ब्रेक हो जाता है और बाहर निकल जाता है, राइट। और इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेलिंग। अब यहाँ पर ये जो स्पेलिंग है इसको पता करने का अगर हम लोग देखें एक तरीका होता है, जो स्पेलिंग होता है इसका इनिशियल स्टेज क्या होता है, जो पिटिंग होता है ये इनिशियल स्टेज होता है स्पेलिंग का। Pitting is very small mark on thread. जो पिटिंग होता है ये बेसिकली बहुत छोटा सी मार्क होता है थ्रेड पर। तो स्पेलिंग से हमने क्या समझा, स्पेलिंग से हमने ये समझा, स्पेलिंग को एक और एक नाम से जाना जाता है शेल्ड थ्रेड। स्पेलिंग से हमने ये समझा एक पर्टिकुलर पॉइंट पर थर्मल प्रेशर, थर्मल स्ट्रेस ज़्यादा होने की वजह से, स्कीडिंग ओवर स्ट्रेस स्कीडिंग ज़्यादा होने की वजह से वो जो पर्टिकुलर पॉइंट का जो थ्रेड होता है वो क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है, ब्रेकआउट हो जाता है और इसी को हम लोग बोलते हैं स्पेलिंग। और ये स्पेलिंग को आइडेंटिफाई करने के लिए जो पिटिंग होता है ये इनिशियल स्टेज होता है। और ये जो पिटिंग होता है ये होता क्या है, ये स्मॉल मार्क होता है थ्रेड के ऊपर। अभी यहाँ पर जो स्पेलिंग है इसके भी क्लास होते हैं, class one spalling, area of spalling up to twelve M M. Class one spalling में अगर हम लोग देखें स्पेलिंग का जो एरिया होता है ट्वेल्व एम एम होता है। क्लास टू स्पेलिंग में अगर हम लोग देखें स्पेलिंग का जो एरिया होता है बेसिकली ट्वेंटी फाइव एम एम से ऊपर जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दो स्पेलिंग है, class one spalling, class two spalling. Class one spalling में जो एरिया का जो होता है स्पेलिंग का बारह एम एम तक के होता है, क्लास टू में तो जैसे हमने बात किया था जो स्पेलिंग होता है उसके क्लासेस होते हैं, जैसे हमने बात किया था class one spalling, class two spalling, class three, class four spalling. तो यहाँ पर ये हमने स्पेलिंग के क्लासेस के बारे में बात किया। Cover percentage of total total thread area, मतलब जो क्लास वन स्पेलिंग है इसमें मतलब क्लास वन स्पेलिंग का कितना परसेंटेज होता है जो कि टोटल थ्रेड एरिया को कवर करता है, उसके बारे में बात करेंगे। क्लास टू स्पेलिंग कितना परसेंटेज ऑफ थ्रेड एरिया को कवर करता है, क्लास थ्री स्पेलिंग कितना परसेंटेज ऑफ थ्रेड एरिया को कवर करता है, क्लास फोर स्पेलिंग कितना परसेंटेज ऑफ थ्रेड एरिया को कवर करता है, इसके बारे में बात करेंगे। हमें यहाँ पर एक चीज़ बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, थ्रेड यहाँ पर ये जो फ्लेंज के जिस बाजू वाला जो पार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्रेड बोलते हैं। ये जो पार्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं थ्रेड। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें cover percentage of total thread area, तो क्लास वन स्पेलिंग में अगर हम लोग देखें area of spalling twelve M M of twelve M M after and can scattered up to ten percent of total thread area, total thread area. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो क्लास वन जो स्पेलिंग होता है क्या करता है, total thread class one spalling में जो टोटल जो थ्रेड एरिया होता है, टोटल थ्रेड एरिया का टेन परसेंट एरिया को ऑक्यूपाई करता है, राइट। तो क्लास वन स्पेलिंग जो होता है टोटल थ्रेड एरिया के कितने परसेंट को ऑक्यूपाई करता है, टोटल थ्रेड एरिया के कितने परसेंट में एग्जिस्ट कर रहा होता है, टोटल थ्रेड एरिया के टेन परसेंट में एग्जिस्ट कर रहा होता है। फिर उसके बाद जो क्लास टू स्पेलिंग है ये बेसिकली, और यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो क्लास वन स्पेलिंग है, ये स्पेलिंग का जो एरिया होता है कितना होता है, ट्वेल्व एम एम होता है। तो क्लास वन स्पेलिंग का जो एरिया होता है वो कितना होता है, ट्वेल्व एम एम होता है। और ये जो क्लास वन स्पेलिंग है ये बेसिकली टोटल थ्रेड एरिया के टेन परसेंट तक के मतलब हो सकता है, right. Ten percent of total thread area तक के ये स्कैटर्ड हो सकता है। फिर उसके बाद class two spalling, class two spalling का जो एरिया ऑफ स्पेलिंग होता है बेसिकली ट्वेंटी फाइव एम एम तक के हो सकता है और ये स्कैटर्ड हो सकता है twenty percent of total thread area, मतलब टोटल थ्रेड एरिया के ट्वेंटी परसेंट तक के मतलब क्लास टू स्पेलिंग जा सकता है। फिर उसके बाद class three spalling, class three spalling में जो एरिया होता है स्पेलिंग का ये ट्वेंटी फाइव एम एम होता है और जो क्लास थ्री स्पेलिंग है ये बेसिकली टोटल थ्रेड एरिया के फिफ्टी परसेंट एरिया को ऑक्यूपाई कर सकता है, फिफ्टी परसेंट एरिया तक स्कैटर्ड हो सकता है। फिर उसके बाद क्लास फोर स्पेलिंग में जो क्लास फोर स्पेलिंग होता है इसका जो एरिया होता है बहुत ज़्यादा होता है, लार्ज एरिया, और इस, इसका जो क्लास फोर स्पेलिंग का जो एरिया होता है वो तो ज़्यादा ज़्यादा होता ही है और साथ ही साथ उसका जो डेप्थ होता है वो भी ज़्यादा होता है और ये Class four spalling total thread area के फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जगह पे स्कैटर्ड हो सकता है। तो एक बार क्विकली हम लोग देख लेते हैं, फिर से समराइज़ कर लेते हैं सिंपल वर्ड में। क्लास वन स्पेलिंग इसका जो एरिया होता है ट्वेल्व एम एम होता है और ये टोटल थ्रेड एरिया के टेन परसेंट एरिया तक के फैल सकता है। और class two spelling class two spalling इसका जो एरिया होता है ट्वेंटी फाइव एम एम होता है और ये टोटल थ्रेड एरिया के ट्वेंटी परसेंट एरिया को ऑक्यूपाई कर सकता है, ट्वेंटी परसेंट एरिया तक स्कैटर्ड हो सकता है। क्लास थ्री स्पेलिंग इसका जो एरिया होता है अगेन ट्वेंटी फाइव एम एम होता है और ये टोटल थ्रेड एरिया के फिफ्टी परसेंट रीजन को कवर कर सकता है, फिफ्टी परसेंट रीजन तक आ सकता है। क्लास फोर स्पेलिंग ये सबसे ज़्यादा बड़ा स्पेल होता है और इसका जो डेप्थ होता है वो भी ज़्यादा होता है और ये टोटल थ्रेड एरिया के फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एरिया को क्या कर सकता है, स्कैटर्ड कर सकता है। तो क्लास फोर स्पेलिंग ये लार्ज स्पेल होता है और इसका जो एरिया होता है वो भी बहुत ज़्यादा डेप्थ होता है और ये टोटल थ्रेड एरिया के मोर देन फिफ्टी परसेंट रीजन को क्या कर सकता है, स्पेल कर सकता है। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें इसके बाद वाला जो डिफेक्ट है वही skidded wheel flat, skidded skidded wheel wheel skidded wheel skidded wheel का मतलब क्या होता है, फ्लैट व्हील होता है, राइट। स्किडेड व्हील मतलब जो व्हील होता है वो क्या हो जाता है, फ्लैट हो जाता है। जब हमारी ट्रेन स्लिप स्लाइड होती है, स्लाइडिंग होती है हमारी ट्रेन की बेसिकली फ्रिक्शन के वजह से, तो इस स्लाइडिंग के टाइम बेसिकली ये स्किडेड व्हील की मतलब स्किडेड व्हील होने के चांसेस होते हैं। Skid occur when locks skid occur when wheel locks up when train is moving. ये स्किड व्हील कब होता है, स्किड व्हील स्किड व्हील से हमने क्या समझा, जो व्हील है वो थोड़ा फ्लैट हो जाएगा। तो ये व्हील स्किड कब हो जाता है, हम लोग सिंपल वर्ड में बोल सकते हैं व्हील स्किड। ये व्हील स्किड जब होता है जब हमारी ट्रे, ट्रेन का व्हील लॉकअप हो जाता है। जब ट्रेन का व्हील लॉकअप हो जाता है तो ऐसे केस में व्हील स्किड होता है। जब हमारी ट्रेन मूव हो रही होती है, राइट, जब हमारी ट्रेन मूव हो रही होती है, मान लेते हैं किसी रीजन की वजह से जो व्हील है वो क्या हो गया, लॉक हो गया, जो व्हील है वो क्या हो गया, ब्लॉक हो गया। तो जब एक्सल ब्लॉक हो जाता है या फिर बोल सकते हैं व्हील ब्लॉक हो जाता है तो जो ट्रेन है वो स्किड होने लगती है और इसी को ही हम लोग बोलते हैं स्किडेड व्हील। तो स्किड अकर होता है जब व्हील लॉक हो जाता है, एक्सल लॉक हो जाता है और ट्रेन मूव हो रही होती है। Due to skid life of bogie component also reduce. Skid के वजह से जो बोगी के जो कंपोनेंट की जो लाइफ है वो भी रिड्यूस होती है। One of the most important defect, कौन सा ऐसा डिफेक्ट है जिसके वजह से बोगी के जो कंपोनेंट है उसकी लाइफ रिड्यूस होने लगती है, तो ये जो स्किड है, स्किड के वजह से जो बोगी की जो लाइफ होती है वो रिड्यूस होने लगती है। ड्यू टू स्किड, स्किड के वजह से जो बोगी की बोगी कंपोनेंट की जो लाइफ है वो रिड्यूस होने लगती है। अभी यहाँ पर ये जो स्किड है इसके भी हमें क्लास मिलता है, जैसे class one skid, class two, class three, class four, class five skid. तो क्लास वन स्किड में जो स्किड की जो लेंथ होती है वो ट्वेंटी फाइव एम एम से कम होती है। क्लास टू स्किड में जो स्किड की क्लास टू स्किड में जो स्किड की जो लेंथ होती है वो ट्वेंटी फाइव एम एम से फोर्टी एम एम के बीच में होती है। क्लास थ्री स्किड में अगर हम लोग देखें फोर्टी एम एम से sixty M M, class four skid में अगर हम लोग देखें सिक्सटी एम एम से वन हंड्रेड एम एम, और क्लास फाइव स्किड ये एक ऐसा स्किड होता है जिसमें हंड्रेड एम एम से ज़्यादा होता है मतलब जो स्किडेड जो व्हील होता है वो हंड्रेड एम एम से बहुत ज़्यादा होता है। राइट जो स्किड की जो लेंथ होती है सॉरी जो स्किड की जो लेंथ होती है वो हंड्रेड एम एम से ज़्यादा होती है। तो ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट हमें पता होना चाहिए। जैसे कि हमने बात किया था क्लास वन थर्मल क्रैक अगर हम लोग देखें दस मीटर, ये थर्मल क्रैक हो गया और ये जो आरसीएफ हो गया थर्मल क्रैक और ये जो आरसीएफ के बारे में हमने बात किया, दोनों का अगर हम लोग देखें रेंज सेम है। जैसे कि क्लास वन अगर हम लोग देखें थर्मल क्रैक ये अप टू टेन एम एम होता है, क्लास टू टेन एम एम से थर्टी एम एम और आरसीएफ में भी यही होता है। जो क्लास वन जो आरसीएफ होता है टेन एम एम होता है, class two R R C F ये टेन एम एम से थर्टी एम एम। बट यहाँ पर ये जो स्पेलिंग का जो क्लासेस होता है थोड़ा अलग होता है, ये जो स्पेलिंग जो होता है इसका जो स्टार्टिंग जो रेंज होता है वो ट्वेल्व एम एम होता है, राइट। और जैसे हमने बात किया स्टार्टिंग में टोटल थ्रेड एरिया के टेन परसेंट को ऑक्यूपाई करेगा। क्लास टू में अगर हम लोग देखें area of spell twenty five, जो स्पेलिंग होती है उसका हम लोग एरिया कंसिडर करते हैं, स्पेलिंग का जो होता है वो हम लोग एरिया कंसिडर करते हैं, राइट। तो क्लास टू स्पेलिंग में जैसे हमने बात किया ट्वेंटी फाइव एम एम होता है, क्लास थ्री में भी ट्वेंटी फाइव एम एम area होता है, क्लास फोर में भी अगर हम लोग देखें जो स्पेलिंग की जो स्पेलिंग का जो मैग्नीट्यूड होता है, एरिया जो होता है वो ट्वेंटी फाइव एम एम से ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा डेप्थ होता है, राइट। फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो स्किडेड व्हील है इसका जो रेंज होता है ये बेसिकली ट्वेंटी फाइव एम एम से क्लास वन ट्वेंटी फाइव एम से कम होगा, क्लास टू इसकी ट्वेंटी फाइव से फोर्टी फाइव, क्लास थ्री फोर्टी से सिक्सटी, क्लास फोर सिक्सटी से हंड्रेड एम एम, क्लास फाइव हंड्रेड एम एम से ज़्यादा होता है। तो स्किड Wheel Defects के बारे में हमने बात किया। स्किड Wheel Defects को जिसे फ्लैट Wheel Defects भी बोला जाता है, जब हमारी ट्रेन का एक्सल लॉक हो जाता है और टम हमारी ट्रेन मूव हो रही होती है, ऐसे केस में व्हील स्किड होता है। और स्किड की लेंथ के बारे में हमने बात किया। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें, अभी बात करते हैं स्केल्ड व्हील के बारे में, about scaled wheel. Scale, scaling is build up of metallic material the wheel surface on the wheel surface due to sticking brake which causes wheel slip slide due to which material become soft enough to flow out, uh, to flow out of the wheel, wheel thread. तो यहाँ से हमने क्या समझा, यहाँ पर ये जो स्केल्ड व्हील है, ये स्केल्ड व्हील, ये जो स्केल्ड Wheel Defects है, ये स्केल्ड व्हील ये भी है क्या, इस ये एक तरीके से क्या है, डिफेक्ट है। तो ये जो स्केलिंग है, यहाँ पर स्पेलिंग और स्केलिंग दोनों में हमें पता होना चाहिए। यहाँ पर ये स्केलिंग होता है, scaled wheel, scaling wheel, scaled wheel हम लोग बोल सकते हैं, और यहाँ पर ये स्पेलिंग है। स्पेलिंग में जैसे कि हमने बात किया था, स्पेलिंग में जो मैटर, स्पेलिंग में हुआ क्या था, जैसे हमने बात किया था thermal डिफ-, thermal, thermal stress, thermal stress के वजह से और ओवर स्ट्रेस के वजह से, थर्मल स्ट्रेस के वजह से और ओवर स्ट्रेस के वजह से हुआ क्या था, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर थर्मल स्ट्रेस ज़्यादा होने की वजह से, ओवर स्ट्रेस ज़्यादा होने की वजह से पर्टिकुलर पॉइंट जो था थ्रेड का, वहाँ का जो थोड़ा बहुत जो मटेरियल था वो क्या हो गया था, वो बाहर निकल गया था, और इसी को ही हम लोग क्या बोल रहे थे, स्पेलिंग बोल रहे थे।
सेम चीज़ यहाँ पर भी स्केलिंग में अगर हम लोग देखें क्या होता है, स्केलिंग में भी वही होता है। Scaling is buildup of metallic material on the wheel surface. अभी यहाँ पर जो स्पेलिंग है इसमें हुआ क्या था, जो थ्रेड सरफेस है वहाँ से कुछ मटेरियल निकल गया था, राइट। बट जो स्केलिंग होता है, स्केलिंग में होता क्या है, जो थ्रेड सरफेस है उसके ऊपर कुछ मटेरियल मतलब मेटलर्जिकल मटेरियल क्या हो जाता है, डिपॉजिट हो जाता है। अब ये जो मेटलर्जिकल जो मटेरियल है वो कहाँ से आता है, जो मेटलर्जिकल जो मटेरियल है वो थ्रेड से ही निकलता है किसी रीजन से, और एक पर्टिकुलर रीजन पे जाके क्या हो जाता है, चिपक जाता है थ्रेड के, राइट। तो scaling is buildup of metallic material on the wheel surface. जो व्हील की जो सरफेस है उस पर बेसिकली मेटेलिक मटेरियल का बिल्डअप होता है। तो सिंपल वर्ड में जो स्केलिंग डिफेक्ट है इसमें क्या होता है, जो मेटेलिक मटेरियल होता है वो बिल्डअप होने लगता है ट्रेन के व्हील सरफेस पर। किसके वजह से होता है, due to sticking brake, sticky brake के वजह से होता है। Which causes the wheel slip slide due to which material become soft enough, right. Sticky, sticky, sticky brake के वजह से होता है क्या, जो व्हील स्लिप स्लाइड है वो होता है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं सिंपल वर्ड में हम लोग बोल सकते हैं ये ब्रेकिंग इशू के वजह से ये scaled wheel scaling wheel defect होता है, राइट। तो सिंपल वर्ड में हमें समझना है, स्केलिंग जो व्हील डिफेक्ट होता है इसमें क्या होता है, थ्रेड का कोई एक जो पर्टिकुलर, सबसे पहला जो स्केलिंग व्हील डिफेक्ट है अगेन ये मेटलर्जिकल लेवल पर कुछ चेंजेस होने की वजह से होता है। और ये स्केलिंग व्हील डिफेक्ट में होता है कि किसी एक पर्टिकुलर रीजन पर, थ्रेड सरफेस के किसी एक पर्टिकुलर रीजन पर जो मेटेलिक मटेरियल होता है उसका डिपोजिशन हो जाता है, और इसी को ही हम लोग बोलते हैं स्केल्ड व्हील, राइट। अभी यहाँ पर ये जो स्केल्ड व्हील है इसमें अगर हम लोग देखें इसके हमें क्लास मिलते हैं, क्लास थ्री मिलता है, क्लास फोर मिलता है, क्लास फाइव मिलता है, क्लास वन और टू नहीं होता। क्लास थ्री में अगर हम लोग देखें, class three smearing effect, smearing effect height, scale height यहाँ पर अगर हम लोग देखें scale height too small less than one M M. तो क्लास थ्री जो स्केलिंग डिफेक्ट होता है, स्केल्ड व्हील का जो डिफेक्ट होता है, क्लास थ्री जो स्केल्ड व्हील होता है इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है वन एम एम से भी कम होती है। एक चीज़ अगर हम लोग नोट डाउन करें, स्पेलिंग में हम लोग क्या कंसिडर कर रहे थे, स्पेसिफिकली एरिया, बट जो स्केलिंग है इसमें हम लोग क्या कंसिडर कर रहे हैं, हम लोग डिफेक्ट की हाइट कंसिडर कर रहे हैं। स्केलिंग स्केल व्हील हमें समझ में आ गया, स्केल व्हील में होता क्या है, स्टिकी ब्रेकिंग की वजह से होता क्या है, स्टिकी ब्रेकिंग की वजह से होता क्या है, या फिर बोल सकते हैं कंटिन्यूसली ब्रेकिंग होने की वजह से होता क्या है, थ्रेड सरफेस पर किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट का जो मटेरियल होता है वो क्या हो जाता है, सॉफ्ट इनफ हो जाता है, और वो जो मटेरियल होता है बाहर निकल के आ जाता है और वो थ्रेड सरफेस के कहीं दूसरी रीजन में जाके मतलब स्टिक हो जाता है, राइट। और इसी को ही हम लोग बोल रहे हैं बिल्डअप ऑफ मेटेलिक मटेरियल। और ये जो स्केलिंग डिफेक्ट है किसके वजह से हो रहा है, मेटलर्जिकल चेंजेस की वजह से हो रहा है। अब ये जो स्केलिंग डिफेक्ट है, इसमें बेसिकली हमने जैसे कि बात किया क्लास थ्री से स्टार्ट होता है। क्लास थ्री जो स्केलिंग है, इसमें जो स्केलिंग की जो हाइट होती है वन एम एम के कंपैरिजन में कम होती है, right. Smearing cause by wheel slip and slide. यहाँ पर अगर हम लोग देखें स्मेरिंग इफेक्ट, इसमें एक इफेक्ट होता है जिसे बेसिकली बोला जाता है स्मेरिंग इफेक्ट, राइट। तो यहाँ पर ये जो स्मेरिंग इफेक्ट होता है इसी को ही हम लोग बोलते हैं smearing effect, right. Smearing smearing effect cause by wheel slip slide. जो स्मेरिंग इफेक्ट होता है किसके वजह से होता है, व्हील स्लिप स्लाइड की वजह से होता है। तो यहाँ पर अगर हम लोग ये स्केल व्हील की अगर हम लोग पूरी कहानी सुने, बेसिकली होता क्या है, जब हमारी ट्रेन चलती है तो ऐसे केस में होता क्या है, व्हील स्लिप स्लाइड होता है, राइट, व्हील स्लिप स्लाइड, या फिर हम लोग बोल सकते हैं एक बेसिकली स्लिप स्लाइड के वजह से होता क्या है, एक इफेक्ट बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्मेरिंग इफेक्ट। अब ये स्मेरिंग इफेक्ट के वजह से होता क्या है, अब तक हमने क्या डिस्कस किया, व्हील स्लिप स्लाइड के वजह से एक डिफेक्ट बनता है, इफेक्ट बनता है जिसको बोला जाता है स्मेरिंग इफेक्ट। अब ये स्मेरिंग इफेक्ट के वजह से होता क्या है, जो जो व्हील होता है उसके मटेरियल में मेटलर्जिकल चेंजेस आता है। अब ये मेटलर्जिकल चेंजेस के वजह से होता क्या है, व्हील का कोई एक पर्टिकुलर जो रीजन होता है वहाँ का जो मटेरियल होता है वो निकल जाता है और दूसरी किसी पर्टिकुलर रीजन पर जाके वो डिपॉजिट हो जाता है। और जब वो डिपॉजिट हो जाता है तो इसी को ही हम लोग बोलते हैं scaling effect, scale wheel, scale defect या फिर स्केलिंग डिफेक्ट। तो जैसे हमने बात किया जो क्लास थ्री जो स्केलिंग डिफेक्ट, जो क्लास थ्री जो स्केलिंग डिफेक्ट है, इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है वन एम एम से भी कम होती है। क्लास फोर जो स्केलिंग इफेक्ट है, स्केलिंग डिफेक्ट, इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है पंद्रह एम एम से पंद्रह एम एम तक की होती है। क्लास फाइव वाला जो स्केलिंग डिफेक्ट है, इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है पंद्रह एम एम से ज़्यादा होती है। तो ये जो डेटा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। जो क्लास थ्री जो स्केलिंग इफेक्ट होता है, इस जो स्किडेड व्हील था इसको हम लोग बेसिकली स्टार्ट कर रहे थे class one, class two, class three से, right, class one, class two, class three, class four, class five. But ये जो स्केलिंग डिफेक्ट होता है, स्केलिंग डिफेक्ट को हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास थ्री से। तो हमारे पास क्या है, क्लास थ्री है, क्लास फोर स्केल है, क्लास फाइव स्केल है। तो जो क्लास थ्री स्केल है इसमें जो स्केलिंग की जो है, स्केल डिफेक्ट की जो हाइट होती है वो कितनी होती है, वन एम एम। फिर उसके बाद जो क्लास फोर है इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है पंद्रह एम एम। फिर उसके बाद जो क्लास फाइव है इसमें जो स्केल की जो हाइट होती है वो पंद्रह एम एम से ज़्यादा होती है। तो वन एम एम, पंद्रह एम एम, फिर पंद्रह एम एम से ज़्यादा। तो क्लास थ्री में स्केल की जो हाइट होगी one M M, class four में जो स्केल की जो हाइट होगी पंद्रह एम एम तक की होगी, क्लास फाइव में जो स्केल की जो हाइट होगी वो पंद्रह एम एम से ज़्यादा होगी। फिर इसके बाद अगर हम लोग देखें हमारे पास है अराइजेस, अराइजेस को बोला जाता है शार्प फ्लेंच। अराइजेस को क्या बोला जाता है, शार्प फ्लेंच, राइट। जैसे कि अगर हम लोग देखें होता क्या, arises is form when flange metal roll towards the tip of the flange causing a step with a sharp point over flange tip, right. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें इससे हमने क्या समझा, यहाँ पर ये फिगर को अगर हम लोग बहुत अच्छी तरीके से देखें, ये फिगर को अगर हम लोग बहुत अच्छी तरीके से देखें तो ट्रेन का जो फ्लैंज है वो, ट्रेन के व्हील का जो फ्लैंज है कुछ इस तरीके से आगे जा रहा है। ट्रेन के व्हील का जो फ्लैंज है कुछ इस तरीके से आगे जा रहा है। ट्रेन का जो व्हील है कुछ व्हील जो है, व्हील का जो फ्लैंज है, ट्रेन के व्हील का जो फ्लैंज है कुछ इस तरीके से जा रहा है। हमें एरो की टिप शो कर पर नोटिस करना है। तो जो व्हील फ्लैंज है कुछ इस तरीके से जा रहा है और यहाँ पर अगर हम लोग देखें डॉटेड डॉटेड सरफेस हमें दिखाई दे रही है। अभी यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये अराइजेस में होता क्या है, ये जो फ्लैंज होता है, ये फ्लैंज जो होता है वो कुछ इस तरीके से पीछे की तरफ आने लगता है, तो सुकड़ने लगता है और उसकी जो हाइट होती है ऊपर की तरफ बढ़ने लगती है, नोकीली होने लगती है। और इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, अराइजेस बोलते हैं। तो अराइजिंग, अराइजेस से नाम से पता चल रहा है, अराइजेस का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़, कोई भी चीज़ मतलब बनना, कोई भी चीज़ फॉर्म होना। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें अराइजेस फॉर्म होता है when flange metal, arises form होता है जब फ्लेंज मेटल रोल्ड आउट हो जाता है और फ्लेंज की टिप पे आ जाता है। सिंपल वर्ड में हम लोग बोल सकते हैं अराइजेस तब फॉर्म होता है जब फ्लेंज मेटल रोल्ड आउट हो जाता है और फ्लेंज की टिप, फ्लेंज की टिप पे आ जाता है, जिसके वजह से एक स्टेप बन जाता है या फिर बोल सकते हैं एक शार्प पॉइंट बन जाता है। सिंपल वर्ड में हम लोग कैसे आप इसको डिस्कस कर सकते हैं, जो अराइजेस है वो फॉर्म होता है जब फ्लेंज मेटल रोल आउट हो जाता है और फ्लेंज की टिप पे आ जाता है, जिसके वजह से एक शार्प पॉइंट बनता है फ्लेंज की टिप के ऊपर, और इसी को ही हम लोग बोलते हैं अराइजेस। तो जो अराइजेस होता है इसमें जो फ्लेंज मेटल होता है रोल आउट हो जाता है, रोल्ड रोल्ड हो जाता है। अराइजेस में जो फ्लेंज मेटल है रोल्ड हो जाता है और जो फ्लेंज की जो टिप है वहाँ पर आ जाता है, जिसके वजह से फ्लेंज की टिप पर एक शार्प पॉइंट बन जाता है, राइट। और ये जो शार्प पॉइंट होता है इसे ही बोला जाता है arises. So once again repeating the same concept, जो अराइजेस होता है इसमें होता है कि जो फ्लेंज मेटल होता है रोल्ड हो जाता है और जो फ्लेंज की जो टिप है वहाँ पर आ जाता है, जिसकी वजह से फ्लेंज की टिप पे एक शार्प पॉइंट बन जाता है और इसी को ही क्या बोला जाता है, अराइजेस। अभी जो अराइजेस है इसके कुछ क्लासेस होते हैं, जैसे कि class one, class two, class three, right. तो जो क्लास वन अगर हम लोग देखें, क्लास वन अगर हम लोग देखें रिलेवेंट नहीं होता, क्लास वन का जो अराइजेस होता है इसको कंसिडर नहीं किया जाता। क्लास टू में जो अराइजेस होता है, अराइजेस उसकी जो मतलब जो हाइट होती है कितनी होती है, one point five M M high होता है। कितना होता है, one point five M M, मतलब कुछ इस तरीके से एक शार्प जो पॉइंट जो बन जाता है उसकी जो हाइट होती है कितनी होती है, one point five M M. Class three में अगर हम लोग देखें more than one point five M M, wheel flange tip should remove by wheel turning process. अभी यहाँ पर ये जो व्हील फ्लेंज की जो टिप है, जो व्हील फ्लेंज पर जो एक टिप जो बन रही है उसको हम लोग निकाल सकते हैं किसके थ्रू, व्हील टर्निंग प्रोसेस के थ्रू, जिसके बारे में हम लोग फिर कभी डिस्कशन करेंगे। तो क्लास वन में जैसे कि हमने बात किया, क्लास वन रिलेवेंट नहीं होता। जो क्लास टू होता है one point five M M high होता है और जो क्लास थ्री होता है वन पॉइंट फाइव एम एम से ज़्यादा होता है। तो ये हमने बेसिकली बात किया अराइजेस के बारे में। तो जो अराइजेस डिफेक्ट होता है इसमें क्या होता है, जैसे हमने बात किया फ्लेंज मटेरियल रोल आउट हो जाता है और फ्लेंज के टिप पर जाके जमा हो जाता है, जिसकी वजह से फ्लेंज की टिप पर एक शार्प मतलब पॉइंट बन जाता है, एक शार्पनेस बन जाती है, शार्प पॉइंट फ्लेंज की टिप पर, और इसी को बोला जाता है अराइजेस। और अराइजेस में क्लास वन रिलेवेंट नहीं होता। क्लास टू में जो अराइजेस की जो हाइट होती है one point five M M high होती है और क्लास थ्री में वन पॉइंट फाइव एम एम से ज़्यादा होती है। और यहाँ पर ये व्हील प्रोफाइलिंग के थ्रू अगर हम लोग देखें, व्हील प्रोफाइलिंग के थ्रू ये जो अराइजेज है इसे रिड्यूस किया जाता है। अभी बात करते हैं स्टिफ फ्लेंज के बारे में। स्टिफ फ्लेंज ये भी क्या है, ये भी एक तरीके का डिफेक्ट है। तब तक के हमने कौन कौन से डिफेक्ट के बारे में बात किया, स्टिफ फ्लेंज के बारे में बात किया, हमने अराइजेस के बारे में बात किया जिसे शार्प फ्लेंज बोला जाता है, फिर उसके बाद स्केल्ड व्हील के बारे में बात किया, फिर उसके बाद हमने स्किडेड Wheel Defects के बारे में बात किया, स्पेलिंग के बारे में बात किया, थर्मल क्रैक के बारे में बात किया, आरसीएफ के बारे में। तो थर्मल क्रैक अब तक के डिस्कस किया गया, रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग हमने बात किया, स्पेलिंग के बारे में डिस्कस किया, स्केलिंग के बारे में डिस्कस किया, स्किडेड व्हील के बारे में हमने डिस्कस किया, फिर उसके बाद अराइजेस के बारे में हमने बात किया। अभी बात कर लेते हैं स्टिफ फ्लेंज के बारे में। अभी स्टिफ फ्लेंज में बेसिकली होता क्या है, जो फ्लेंज होती है यहाँ पर अगर हम लोग देखें ट्रेन की जो फ्लेंज होती है वो नॉर्मली कुछ इस तरीके से होती है। ट्रेन की जो फ्लेंज होती है कुछ इस तरीके से होती है। अभी स्टिफ फ्लेंज में होता क्या है, यहाँ पर ये जो हमें जो कुछ इस तरीके से जो पार्ट जो दिखाई दे रहा है, जो पार्ट जो दिखाई दे रहा है ये कुछ इस तरीके से हो जाता है, एकदम स्ट्रेट हो जाता है। यहाँ पर ये जो कर्व जैसा हमें जो पार्ट जो दिखाई दे रहा है ये क्या हो जाता है, कुछ इस तरीके से स्ट्रेट हो जाता है और इसी को ही बोला जाता है स्टिफ फ्लेंज। अभी यहाँ पर ये जो स्टिफ फ्लेंज है इसे हमें क्या करना होता है, इसे बेसिकली हमें विजुअली इंस्पेक्शन करना होता है। It is class one, it is class one and two three four five are not relevant. यहाँ पर ये जो स्टिफ फ्लेंज है इसके भी क्लास होते हैं one two three four five और जो कि बेसिकली रिलेवेंट नहीं है, जिसको हम लोग कंसिडर नहीं करते। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें हाई फ्लेंज, अभी हाई फ्लेंज में क्या होता है, हाई फ्लेंज में अगर हम लोग देखें जो फ्लेंज की जो हाइट है, flange height increases more than thirty five M M and it comes in class three. Class one two, यहाँ पर ये हाई फ्लेंज में होता है कि फ्लेंज की जो हाइट होती है बेसिकली थर्टी फाइव एम एम से ऊपर चले जाती है। तो हाई फ्लेंज ये भी एक तरीके का Wheel Defect है। तो हाई फ्लेंज में होता क्या है, जो फ्लेंज की जो हाइट होती है वो इंक्रीज होने लगती है और थर्टी फाइव एम एम से ऊपर चले जाती है। और ये बेसिकली क्लास थ्री में आता है, क्लास वन टू फोर और फाइव जो है वो रिलेवेंट नहीं है। तो हाई फ्लेंज में जैसे हमने बात किया, फ्लेंज की जो हाइट होती है वो इंक्रीज़ कर जाती है। फ्लेंज की हाइट अगर थर्टी फाइव एम एम से ज़्यादा चली जाए तो ऐसे केस में ये हाई फ्लेंज की कैटेगरी में आ गया, राइट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें high flange more than thirty five M M, यहाँ पर जैसे कि हाई फ्लेंज ये भी एक तरीके का Wheel Defect है। तो फ्लेंज की हाइट अगर थर्टी फाइव एम एम से ज़्यादा चली जाती है तो ऐसे केस में जो Wheel Defect होता है इसे बोला जाता है हाई फ्लेंज Wheel Defect. अभी हाई फ्लेंज Wheel Defect में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली विजुअल एग्जामिनेशन करते हैं और कुछ नहीं। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें थिन फ्लेंज और फिर उसके बाद शॉर्ट फ्लेंज, शॉर्ट फ्लेंज के बारे में बात करना है, शॉर्ट फ्लेंज के बारे में। तो शॉर्ट फ्लेंज में होता है कि जो फ्लेंज की जो हाइट होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, राइट। जैसे कि अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये वाला एग्जाम्पल अगर हम लोग कंसिडर करें, यहाँ पर अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से हमने ट्रेन का फ्लेंज कंसिडर किया है और यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से ट्रेन का हमने थ्रेड कंसिडर किया है। अभी जो फ्लेंज है क्या हो जाएगा, कुछ इस तरीके से शॉर्ट हो जाएगा, राइट। जैसे कि अगर हम लोग देखें पहला जो फ्लैंज है हमें कुछ इस तरीके से मिल रहा था, कुछ इस तरीके से। अभी जो फ्लैंज है कुछ इस तरीके से क्या हो जाता है, पतला हो जाता है, राइट। पहला जो फ्लैंज जो है वो इतना मतलब था, फ्लैंज मतलब उस इतना था। अभी जो फ्लैंज जो क्या हो जाता है, फ्लैंज सिंपल वर्ड में फ्लैंज की जो हाइट है, यहाँ पर जैसे हमने बात किया हाई फ्लैंज में होता क्या है, फ्लैंज की हाइट अगर 35 mm से ऊपर चले जाए तो ऐसे केस में इसको हम लोग बोलते हैं high flange wheel defect. Similarly flange की हाइट अगर कम हो जाए तो ऐसे केस में इसको हम लोग बोलते हैं short flange wheel defect, right. अभी यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो शॉर्ट फ्लैंज Wheel Defect है इसमें बेसिकली कोई स्पीड रेस्ट्रिक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। और यहाँ पर ये जो शॉर्ट फ्लैंज Wheel Defect है इसको हम लोग फ्लैंज गेज के थ्रू मेजरमेंट करते हैं। फ्लैंज की जो हाइट होती है उसको हम लोग बेसिकली फ्लैंज गेज के थ्रू मेजरमेंट करते हैं। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें थिन फ्लैंज, थिन फ्लैंज का मतलब क्या होता है, पतला फ्लैंज, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग देखें, मान लेते हैं पहला जो फ्लैंज था कुछ इस तरीके से था, पहला जो फ्लैंज था नए व्हील का कुछ इस तरीके से था। अभी ट्रेन चलती है चलती है, फिर उसके बाद जो फ्लैंज जो कुछ इस तरीके से इतना पतला हो जाता है, राइट। पहला जो फ्लैंज की जो विड्थ थी, फ्लैंज फ्लैंज की जो विड्थ थी वो कुछ इतनी थी, तो यहाँ पर फ्लैंज ठीक था। हम यहाँ पर जो अगर हम लोग देखें ट्रेन चल रही है चल रही है, फिर उसके बाद जो फ्लैंज है उसकी जो हाइट जो है वो इतना हो गया, तो यहाँ पर जो फ्लैंज जो इतना पतला हो गया, राइट, तो इसको हम लोग बोलते हैं थिन फ्लैंज। तो जो फ्लैंज है मोटे से पतला हो जाए तो इसको क्या बोला जाता है, थिन फ्लैंज, राइट। तो यहाँ पर क्लास वन टू थ्री, तो class one two and three are not relevant in this. Class four has been shown in which minimum allowable flange thickness is nineteen M M. यहाँ पर जो हाई फ्लैंज Wheel Defect में जैसे हमने बात किया था, फ्लैंज की हाइट अगर थर्टी फाइव एम एम से ऊपर चले जाए तो ऐसे किसमें इसको हम लोग बोलते हैं high flange wheel defect. Similarly अगर फ्लैंज की थिकनेस, फ्लैंज की थिकनेस अगर नाइनटीन एम एम, नाइनटीन एम एम से नीचे चले जाए तो इसको हम लोग बोला, बोलते हैं थिन फ्लैंज Wheel Defect. तो फ्लैंज की हाइट अगर थर्ड नाइनटीन एम एम से नीचे चले जाए, has been shown in which minimum allowable flange thickness is nineteen M M, तो अगर फ्लैंज की थिकनेस अगर नाइनटीन एम एम से नीचे चले जाए तो ऐसे केस में इसे बोला जाता है thin flange wheel defect. If less than nineteen M M then wheel need to be replace. अगर नाइनटीन एम एम से कम है तो ऐसे केस में व्हील को रिप्लेस, रिप्लेस करना होगा। अभी यहाँ पर ये जो फ्लैंज है थिन है या थिक है ये कैसा पता चलेगा, फ्लैंज गेज मेजरमेंट के थ्रू। फिर उसके बाद अगर हम लोग देखें डैमेज व्हील, डैमेज व्हील को अगर हम लोग देखें और एक नाम से जाना जाता है जो कि है basically fractured wheel. Damage wheel को एक और एक नाम से जाना जाता है फ्रैक्चर्ड व्हील, राइट। तो जो डैमेज व्हील है उसे एक और एक नाम से जाना जा-, जाता है fracture wheel, damage wheel, also known as fractured wheel, and it is due to over use which creates metallurgical changes. Damage wheel को बेसिकली फ्रैक्चर Wheel Defect भी बोला जाता है। डैमेज व्हील है क्या, एक तरीके से फ्रैक्चर व्हील, व्हील है, और ये बेसिकली ओवर यूज़ के वजह से होता है, जिसके वजह से होता है कि ट्रेन का जो व्हील है उसमें मेटलर्जिकल चेंजेस आता है। और जो डैमेज व्हील है इस ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट के वजह से भी होता है। तो डैमेज व्हील में होता है क्या, पूरा जो व्हील है वो पूरी तरीके से फ्रैक्चर्ड हो जाता है और ये ओवर यूज़ के वजह से होता है, जिसके वजह से होता क्या है मेटलर्जिकल चेंजेस आता है। ऐसा बोल सकते हैं ट्रेन का व्हील ओवर यूज़ होने के वजह से मेटलर्जिकल चेंजेस आता है ट्रेन के व्हील में, और जिसके वजह से ट्रेन का जो व्हील है वो फ्रैक्चर, फ्रैक्चर्ड हो जाता है।
और इसको ये जो डैमेज व्हील है इसे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट भी बोला जाता है also due to manufacturing defect. जो व्हील जो डैमेज जो होता है उसके पीछे मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस होता है वो भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यहाँ से हमने क्या समझा, डैमेज व्हील के बारे में बात किया। थिन फ्लेंज डिफेक्ट के बारे में, थिन फ्लेंज डिफेक्ट में हमने ये डिस्कस किया, अगर फ्लेंज की थिकनेस अगर 19 mm से कम हो जाती है तो ऐसे केस में जो फ्लेंज होता है उसको हम लोग बोलते हैं थिन फ्लेंज डिफेक्ट। ऐसे केस में जो डिफेक्ट होता है उसे बोला जाता है thin flange defect. High flange defect में हमने ये डिस्कस किया, अगर फ्लेंज की हाइट अगर 35 mm से ज़्यादा चले जाती है तो ऐसे केस में इसे बोला जाता है हाई फ्लेंज डिफेक्ट। फिर उसके बाद शॉर्ट फ्लेंज डिफेक्ट में हमने ये डिस्कस किया, अगर फ्लेंज की हाइट अगर शॉर्ट हो जाती है नॉर्मल हाइट के कंपैरिजन में तो ऐसे केस में जो डिफेक्ट होता है इसे बोला जाता है शॉर्ट फ्लेंज डिफेक्ट। फिर उसके बाद हमने बात किया यहाँ पर सारी चीज़ों के बारे में एकदम ओवर समझेंगे। स्टिफ फ्लेंज के बारे में, स्टिफ फ्लेंज में होता है क्या, जो फ्लेंज होता है एकदम स्टिफ स्टिफ हो जाता है। फ्लेंज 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 की जो जो फ्लेंज होता है वो एकदम स्टिफ हो जाए स्टिफ हो जाता है, राइट। फ्लेंज में हमें जो कर्व जैसा जो पार्ट दिखाई देता है वो एकदम स्ट्रेट हो जाता है, एकदम वर्टिकल हो जाता है और इसी बोला जाता है स्टिफ फ्लेंज। फ्लेंज एकदम स्टिफ हो जाता है तो स्टिफ फ्लेंज डिफेक्ट ये ऐसा डिफेक्ट होता है जिसमें जो फ्लेंज होता है एकदम स्टिफ हो जाता है। फिर उसके बाद अराइजेस, अराइजेस में होता क्या है, जैसे कि हमने बात किया, अराइजेस फॉर्म होता है जो फ्लेंज मटेरियल, जो फ्लेंज मेटल होता है रोल आउट हो जाता है और जो फ्लेंज का जो फ्लेंज की जो टिप है वहाँ पर जाके जमा हो जाता है, फ्लेंज मटेरियल रोल आउट हो जाता है और जो फ्लेंज की जो टिप है वहाँ पर जाके जमा हो जाता है, जिसकी वजह से एक शार्प पॉइंट बनता है और इसी को ही बोला जाता है फ्लेंज टिप। बहुत इसी को ही बोला जाता है अराइजेस। ये जो अराइजेस वाला जो डिफेक्ट है डिफेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें जैसे हमने बात किया जो फ्लेंच मेटल होता है रोल हो जाता है और फ्लेंच की टिप की तरफ जाके जमा हो जाता है, जिसकी वजह से एक शार्प पॉइंट बन जाता है और उसी को ही बोला जाता है अराइजेस। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर बात किया स्केल्ड वेल्ड के बारे में, जैसे हमने बात किया स्मेयरिंग इफेक्ट की वजह से होता क्या है, स्मेयरिंग स्लिप स्लाइड की वजह से स्मेयरिंग इफेक्ट बनता है और ये स्मेयरिंग इफेक्ट की वजह से होता है क्या है, थ्रेड का कोई एक पर्टिकुलर जो रीजन होता है वहाँ का जो मटेरियल होता होता है मेटलर्जिकल चेंजेस की वजह से निकल जाता है और वो जो मटेरियल होता है थ्रेड के कोई दूसरे सरफेस पर जाके चिपक जाता है और इसी को ही बोला जाता है scaled weld, scaled weld defect बोला जाता है। फिर उसके बाद हमने स्केडेड व्हील के बारे में बात किया। स्केडेड व्हील में होता क्या है, जब ट्रेन मूव हो रही होती है और जो एक्सल ब्लॉक होता है तो ऐसे केस में जो व्हील डिफेक्ट होता है उसे बोला जाता है skidded wheel defect, flat wheel defect. और ये जो स्किडेड व्हील डिफेक्ट होता है ट्रेन के जो बोगी के जो कंपोनेंट है उसकी लाइफ को रिड्यूस करने का काम करता है, लाइफ लाइफ रिड्यूस होने लगती है। फिर उसके बाद हमने बात किया स्पेलिंग के बारे में, जो स्पेलिंग होता है ये क्या होता है, स्पेलिंग थर्मल स्ट्रेस के वजह से और ओवर स्ट्रेस के वजह से होता क्या है।
थर्मल स्ट्रेस की वजह से और ओवर स्ट्रेस की वजह से आ, होता क्या है, जो पर्टिकुलर जो मटेरियल पर, एक पर्टिकुलर रीजन पर, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर, थ्रेड में एक पर्टिकुलर पॉइंट पर ओवर स्ट्रेस के वजह से और थर्मल स्ट्रेस के वजह से होता क्या, पर्टिकुलर पॉइंट का जो मटेरियल होता है वो क्या हो जाता है, वो निकल जाता है और इसी की बोला जाता है स्पेलिंग। फिर उसके बाद हमने बात किया था सब सरफेस फैटिग के बारे में, मेटलर्जिकल डिफेक्ट है, राइट। और ये मेटलर्जिकल डिफेक्ट है जो कि कहाँ पर अपीयर करता है, बेसिकली थ्रेड और फ्लेंज के बीच में अपीयर करता है, रिम और बैक ऑफ द व्हील के बीच में भी अपीयर करता है। तो सब सरफेस फैटिग ये दो चीज़ के बीच में एक्ट करता है, थ्रेड और फ्लेंज के बीच में और इसके साथ rim and back of the wheel के बीच में। फिर उसके बाद आरसीएफ के बारे में हमने बात किया। ये जो आरसीएफ होता है, ट्रेन जब कंटिन्यूसली रोलिंग मोशन कर रही होती है तो ऐसे कि इसमें ट्रेन के व्हील के ऊपर स्ट्रेस जनरेट होता है और वो स्ट्रेस स्ट्रेस की वजह से बेसिकली क्रैक बनता है, जिसे बोला जाता है रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग क्रैक, और या फिर बोल सकते हैं डिफेक्ट बनता है जिसे बोला जाता है रोलिंग कॉन्टैक्ट फैटिग डिफेक्ट। फिर उसके बाद हमने बात किया थर्मल स्ट्रेस के बारे में। थर्मल स्ट्रेस के बारे में हमने बात किया था, थर्मल क्रैक के बारे में बात किया था, सॉरी थर्मल क्रैक में होता क्या, थर्मल क्रैक डिफेक्ट हम लोग ऐसा बोल सकते हैं rolling contact fatigue defect, thermal crack defect, spalling और शील्ड थ्रेड। फिर उसके बाद spalling defect, sealed scale defect, thin flange defect, fracture weld defect, arises defect. फिर उसके बाद जैसे हमने बात किया था यहाँ पर ये थर्मल क्रैक में क्या हुआ था, थर्मल क्रैक डिफेक्ट में ऑल्टरनेट ब्रेकिंग की वजह से ऑल्टरनेटिंग हीटिंग और कूलिंग जनरेट हो रही थी, जिसकी वजह से हो क्या रहा था, एक शैलो सुपरफिशियल लाइंस बन रही थी जो कि ट्रांसवर्स थी नेचर में, और इसी को ही हम लोग बोल रहे थे थर्मल क्रैक।